उधारन 3 तेज हवा से तूटे एक पेड का सिरा जुक कर पेड के 5-6 मिटर की दूरी पर जमीन को छूता है यह हिस्सा जमीन से 6 अंज का कोण बनाता है पूरे पेड की उचाई ग्याद किजिए हल पेड का तूटा हुआ भाग एसी है दिया गया है कि तूटे सिरे के शीर से पेड के पाद बिंदू की दूरी 6 मिटर है समकोण त्रिभुज A, B, C में 10 साट अंच बराबर 10 का मान होता है 10 थिटा लंबटा अधार तो लंब है मारा B, C और अधार है A, B 10 साट अंच का मान होता है वर्मूल तीन बराबर B, C बटा 6 तीरिया गुणा करेंगे हम 6 को वर्मूल 3 से गुणा करेंगे तो B, C का मान हमें प्राब्त होंगा 6 वर्मूल 3 मीटर उसी तरह से पुना हम समकोण समकोण त्रिभुज A, B, C में लेंगे साइन 60 अंच तो साइन थीटा जो होता है वो होता है लम बटा कर्ण तो लम कितना है B, C और कर्ण है हमारा A, C या 10, 60 अंच का मान होता है वर्मूल 3 बटा 2 बराबर B, C का मान हमारे पास हमने ग्याद किया है 6 वर्मूल 3 बटा A, C या A, C का मान हम तीरिया गुणा करेंगे और 6 वर्मूल 3 गुणा 2 और इसका पक्षांतर करेंगे वर्मूल 3 का तो वर्मूल 3 वर्मूल 3 और वर्मूल 3 कट जाएंगा और A, C का मान हमें प्राप्त होंगा A, C बराबर 12 मीटर अब अताहा पेड़ की उचाई हमें ग्याद करनी है तो पेड़ की कूल उचाई जो है वो बी-सी धन धन एसी है तो बी-सी हमने ग्याद किया छे वर्मूल तीन मीटर धन एसी का मान हमने ग्याद किया बारा मीटर बी-सी का मान हमने छे वर्मूल तीन ग्याद किया था धन एसी का मान बारा मीटर यहां पे हम दोनों पदों से छे को उभैनिश्ट निकालेंगे तो उच्टक में ह हमारे पास वर्मूल 3 धन 2 मीटर इस तरह से हमने पेड की उचाई ग्याद की 6 कोश्टक में वर्मूल 3 धन 2 कोश्टक बन मीटर तो यह इस उधारण का हल होगा